इंडेप चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज हम ऑटोटॉक्सिक दवाओं के बारे में जानकारी लेंगे, यानी कि ऐसी दवाएँ जिनकी यदि सही डोज या जिन्हें यदि सही तरीके से नहीं लिया गया तो इससे हमारी सुनने की शक्ति पर बहुत बुरा प्रभाव पड़ सकता है। इन दवाओं से इनर ईयर, खासकर Sensorineural hearing loss का खतरा बना रहता है। वैसे हम पहले भी इनके बारे में बात कर चुके हैं, लेकिन उस वीडियो में हमने बहुत ही कम, यानी कि सात या आठ दवाओं की ही जानकारी ली थी, जो कि सच में बहुत ही कम है। इसलिए इस वीडियो में हम लगभग उन सभी दवाओं को कवर करेंगे जो कॉमनली यूज़ होती हैं और जो रेयरली भी यूज़ होती हैं। तो वीडियो स्टार्ट करें उससे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि कई लोग बिना किसी कारण के दवाएं खाते हैं। दवाएं खाना जैसे उनकी आदत बन जाता है। देखिए, हम सभी को हमेशा कहीं ना कहीं दर्द रहता है, सभी की बॉडी में छोटी बड़ी समस्या हमेशा बनी रहती हैं, लेकिन छोटी मोटी समस्याओं के लिए बार बार गोली या दवाएं खाना अच्छा नहीं होता, क्योंकि इससे बॉडी की फंक्शनिंग में अचानक बदलाव आता है और इसका बुरा असर हमारे कानों पर भी पड़ता है। हम इन दवाओं की जानकारी लें इससे पहले हम ये जान लेते हैं कि ototoxicity क्या होती है। तो देखिए, ototoxicity का मतलब हमारे आंतरिक कान को किसी ड्रग या केमिकल से होने वाला डैमेज, जिसके कारण स्थायी या अस्थायी hearing loss हो सकता है, tinnitus हो सकता है या वर्टिगो यानी कि चक्कर आने जैसी समस्याएं भी पैदा होती हैं। तो चलिए अब हम सीधे इन दवाओं की जानकारी लेते हैं। सबसे पहली कैटेगरी है aminoglycoside antibiotics की। इनमें वैसे तो हज़ारों ब्रांड्स आते हैं, लेकिन यहाँ हम केवल इनके मेन कंपोनेंट्स इनकी पहचान करेंगे। तो इसमें streptomycin, gentamicin, tobramycin, neomycin, kanamycin और एमिकेसिन जैसे antibiotics शामिल हैं। ये दवाएं ज़्यादातर उन लोगों को दी जाती हैं जिन्हें bacterial infection होता है, या ऐसे लोग जिन्हें सर्दी जुकाम रहता है या एलर्जी की समस्या रहती है। ऐसे लोग अपने लक्षणों में राहत पाने के लिए बार बार antibiotics का यूज़ करते हैं और उन्हें पता भी नहीं चल पाता कि कॉकलिया में डैमेज शुरू हो चुका है। तो आप जितनी रिकमेंडेड डोज है केवल उतनी ही लें और उतने ही ड्यूरेशन तक लें, कभी भी ओवरडोज ना करें। नेक्स्ट कैटेगरी है एनाल्जेसिक दवाओं की, यानी ऐसी दवाएं जो दर्द के एहसास को कम करती हैं, जैसे कि आइबुप्रोफेन। जब शरीर में कहीं भी दर्द होता है, जैसे जोड़ों का दर्द, सिर दर्द, दांत दर्द, बदन दर्द या किसी और तरह का दर्द, तब एनाल्जेसिक दवाएं दी जाती हैं। सबसे बड़ी बात यह है कि इन दवाओं की आदत बन जाती है। कई लोग बिना किसी कारण के भी शरीर में थोड़ा सा भी दर्द होने पर दर्द निवारक दवाएं खाने लगते हैं, जो कि बाद में बहुत बुरा होता है। अगर कोई गंभीर समस्या नहीं है तो आप शरीर के दर्द को प्राकृतिक रूप से ही ठीक होने दें, जो कि हमारे कानों के लिए भी बहुत अच्छा रहेगा।
तो इन दवाओं में सैलिसिलेट्स, इंडोमिथासिन, फिनाइल ब्यूटाजोन और आइबुप्रोफेन शामिल हैं। ये दवाएं बॉडी के एंजाइम्स के साथ इंटरेक्ट करती हैं और एंजाइम का लेवल बदल जाता है। हालांकि एक अच्छी बात यह है कि यदि इन दवाओं को बहुत बड़ी मात्रा में नहीं लिया गया है तो एनाल्जेसिक दवाओं से होने वाले hearing loss को रिवर्स किया जा सकता है या ये अपने आप रिवर्स हो सकता है। अगली कैटेगरी है मलेरिया को रोकने वाली दवाओं यानी एंटी मलेरियल्स की। इन दवाओं के बारे में बताने से पहले मैं ये बता दूं कि ये हेयरिंग को कैसे डैमेज करती हैं। तो देखिए, ये दवाएं कॉक्लिया तक पहुंचने वाली ब्लड वेसल्स को यानी कि नसों को दबा देती हैं या संकुचित कर देती हैं, जिससे कॉक्लिया तक ब्लड पहुंचना कम हो जाता है और हेयर सेल्स डैमेज हो जाते हैं। हालांकि इन्हें भी यदि बहुत अधिक डोज में नहीं लिया गया तो इन दवाओं के प्रभाव को भी रिवर्स किया जा सकता है। एंटी मलेरियल दवाओं में Quinine, cholorquine और hydroxychloroquine जैसी दवाएं शामिल हैं। अब नेक्स्ट कैटेगरी है साइटोटॉक्सिक दवाओं की, यानी कि ऐसी दवाएं जो शरीर की कोशिकाओं को डैमेज करती हैं। इनमें नाइट्रोजन मस्टर्ड, सिस्प्लेटिन और कार्बोप्लेटिन जैसी दवाएं शामिल हैं। पहले हम इनकी छोटी सी जानकारी लेते हैं। तो देखिए, नाइट्रोजन मस्टर्ड और सिस्प्लेटिन जैसी दवाएं कैंसर के रोगियों को दी जाती हैं और इनकी खास बात यह होती है कि ये नॉर्मल यानी स्वस्थ कोशिकाओं और कैंसर वाली कोशिकाओं में अंतर नहीं कर पाती, इसलिए इनके side effects काफ़ी अधिक देखने को मिलते हैं। और क्योंकि इनका उपयोग कैंसर के रोगियों में किया जाता है, इसलिए सामान्य लोगों को इनसे डरने की ज़रूरत नहीं है। अगली कैटेगरी है डायूरेटिक्स की, यानी कि ऐसी दवाएं जिनका उपयोग शरीर से एक्स्ट्रा फ्लूइड बाहर निकालने के लिए किया जाता है और इनमें शामिल हैं फ्यूरोसेमाइड, एथाक्राइनिक एसिड और ब्यूमेटानाइड। और इन दवाओं से हमारी कॉक्लियर डक्ट में ऑडेमा हो जाता है, यानी कि उनमें सूजन आ जाती है और hearing loss भी कभी-कभी हो जाता है। लेकिन अच्छी बात यह है कि इन दवाओं को छोड़ने के बाद hearing loss और ओडेमा रिवर्स किया जा सकता है। और मैं आपको एक जानकारी और दे दूं कि इन दवाओं को ज़्यादातर हाई बीपी और किडनी की बीमारियों में उपयोग किया जाता है। चलिए अब अगली कैटेगरी देखते हैं। अब नेक्स्ट कैटेगरी है कुछ केमिकल्स की, जिनमें अल्कोहल यानी शराब शामिल है, तंबाकू शामिल है, क्योंकि पान, गुटखा, बीड़ी और सिगरेट पीने वालों को hearing loss की समस्या भी काफ़ी अधिक होती है। इनके अलावा कुछ बड़े नशे जैसे कि चरस, गांजा और भांग भी शामिल है। और यदि किसी को कार्बन मोनोऑक्साइड की पॉइजनिंग हो रही है, खासकर ऐसे लोग जिनके आसपास काफ़ी धुआं रहता है, ऐसे लोगों को कार्बन मोनोऑक्साइड से hearing loss भी हो सकता है। वैसे इस बारे में विस्तार से जानने के लिए आप ये वीडियो देख सकते हैं जो आपको एंड स्क्रीन पर मिल जाएगा। तो आप केमिकल टॉक्सिसिटी का भी काफ़ी ध्यान रखें।
अब लास्ट कैटेगरी की बात की जाए तो इनमें कई ड्रग्स और केमिकल शामिल हैं, जैसे एरिथ्रोमाइसिन, एम्पीसिलिन, प्रोप्रेनोलॉल और कुछ आई ड्रॉप। इसके अलावा कुछ माउथ वॉशेस भी, जैसे कि क्लोरहेक्साइडिन और पॉलीमाइक्सन बी। इनमें से क्लोरहेक्साइडिन का उपयोग ज़्यादातर बैक्टीरिया और वायरस को ख़त्म करने के लिए माउथ वॉशेस में किया जाता है और पॉलीमाइक्सन बी का यूज़ आँखों में बैक्टीरियल इन्फेक्शन को ख़त्म करने के लिए किया जाता है। इनके बारे में मैं आपको किसी और वीडियो में डिटेल में जानकारी दूंगा कि इन दोनों का यूज़ करना चाहिए भी कि नहीं करना चाहिए। तो इसी जानकारी के साथ इस वीडियो को यहाँ समाप्त करते हैं। यदि ये जानकारी आपको हेल्पफुल लगी है तो इस वीडियो को आप शेयर करें और चैनल को अभी सब्सक्राइब करें। And thanks for watching this video.